सब मेसेज करेंगे पहला कोशन का अंसर अर्पना पांडे जी देंगे इस्था वास्व पनिशत का मूल स्रोथ है बताईएगा अर्पना जी जी ये जुरवेट जी बता दीजी कि कौन से ये जुरवेट जी सुपल ये जुरवेट की ये माधनेंजी ने साखा सी 40-40 से ये लि सारानों जी आपके लिए पुस्टर है इसा वास्व पृष्ण में मंत्र कौन से अध्याय से संबंदित है और इसमें कितने मंत्र हैं बताईएगा अप्शन ए सही है जिसमें 40 अध्याय है पर अठारा मंत्र जी बल्कुष नहीं आप संब्सक्राइब बल्ली आपने नेक्स्ट पीसरा कोश्टन का आंसर करेंगे अनिरुद्ध सर्माजी अनिरुद्ध सर्माजी आपके लिए कोश्टन है आत्मा ज्यान का वर्णन की स्लोक में वर्ण नहीं था या थे मिन्ता है है यह जी बी बी बीम है शिक्स और सेवन के अंतर जब आप बता रहे हो कि आत्मा का वर्णन है करके करें अगला कोशन का अंसर देंगी चंद्रकला कोठारी जी हां चंद्रकला कोठारी जी अचंद्रकश्टारी जी प्रवित्ति के लक्षन है बताईएगा आप्षन विसे कौन से है प्रवित्ति के लक्षन बताएगा है दूसें गुपताजी त्यार रहेंगे च्टो प्रवाश्व फ्रिशत मुक्ति कमार अगा है अगैं लिए अप्षन यह विट्स है आप्षन नंबर सी सभी कभी सफ़ी अंसर है थी श्यूंक नेश्ट कॉस्ट्ण कोस्षिन कांसर देंगे जैसरी उम्रे जी जैसरी उम्रे जी केवल तिया की उपासना से क्या होता है क्या प्राप्ति होते बता एआप गोर अंदकर कि परक्ति जिस आई सरे सरही कांसर भी सही आर रहे घ्टोप नेट्स को सब्सक्राइब अगला कोश्चान कांग सर देंगे पॉस्चान कोश्चान ऊपर करना एक बर वापिस से हां इसमें केबल विज्जे के उपास्टना से तो कर दो कर दो कर दो करना को तो नाम लेने पहले करना आप अगर आपके अगर कोश्चान के पीछेगा पीछेगा ओके ठीक है कि बद्धिया की पास्टना से है थीक ठीक ठीक और थेंक यूँ आप यह आपने तो सभी ने आपको सभी नंबर आठा का सभी ना अंसर दीया है कर्म का करने से कर्म के द्वारा किसके प्राक्टी होती है रही इज़तकी पौन देगा ने प्रॉल्दध कर दो जिए इसमें हैं कि विद्या और अविद्या दोनों की उपाशना करने से कर्मों के द्वारा बताएगा है कि आप एड़ी ही होगा है दिर्ट कांशर देंगे लाच्मी कुमार जिक्त कर्मार करते वए कितने वर्स जिने की कामना करते वे बताये गया है इस बताये ने मुझा जुन क्लिकिन जिने की इच्छा करना इसमें बताये आ रहा है कि इसा वासुप जिसत के अनुसार प्रवर्म्हा को पाने का उपाय क्या है अलो जी जी विद्या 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 के द्वारा हम प्रवर्म्हा को प्राने का उपाय है मिनाक्षी जी बताइए दस्वन नमर कोश्चन है आपके सामने इसा वासुप निससार नहीं धन का त्याग फुर्वक उपभोग करते हुए सब कुछ इसको सौब देना किसकी अधारना जो अधाना दिया गहें किसकी अधारना है बताना आपको मिनाक्षी जी कर्म निष्ठा की अधारना के अंतकत बताया है इसमें कि धन का त्याग पूरा उपभोग करते हुए सब कुछ इसको सौब देना आपके सामें कुस्टन है इस्ता वास्तों पिंशन में दस्वें मंत्र से संब्नित है बताए आप कौन संब्नित है अधा बी बी और ची ने मुझा डाओट है पुनार जन्म का वर्णन और विद्या विज्या का और सी में कर्म कांट संब्न देते तो कर्म कांट आईगा है मेरे फाह से मौना जी कुछ इसिथ ek बारवा नंबर कोस्टन के दिया है अपने अंसर मुना जी भी है और डॉनुम में मुझे डाउट लग रहा लेकिन बी होगा जी बी इसका शहीं आंसर है विद्या और अविद्या का फल बताया है और हमने जो पढ़ा था उसका विद्या और अविद्या का वर्णन हमने सब्सक्राइब करना कर्म कान को संपन करना अब परिश का संपुन मुझे तो यह लग रहा है आत्मी परिश का संपुन से इस तरह के समझकर सत्याग करना विल्कुल सहीं बोला आपने ऑप्कूल एक डिवी डी नहीं हो हुआ बेकुल सहीं इसमें बतायागा है कि ज्ञान निष्ठा की विशाय वस्तु कंतागत पहला आपसंता ही होगा ठीक है पूजय सिंग राजपूर जी पूजय जी स्टार्ट रहें के चौदा नमर कोसन आपके सामने हैं कर्म निष्ठा का विशाय वस्तु है अगला कोशान का अंसर देंगे पूस्पा लखेरा जी पूस्पा लखेरा जी आपके सामने प्रशने पंद्र नमर के प्रथम दो मंतर की विश्वस्तु है यह अगर अब इक ने रिखत्धी और हुआ इस ना कॉइश्पक्र में दू मंगे आप 2 सिर्फटे क। इस आ पो फैर देंगे राधी का जी आपके सामने मंबर इस तैंग फिर्छ की ये अघ्रा दानता किस्ते चाल इस आbreak जी भया कर्म से भया वो तीन कर्म बताया है ना निचकाम कर्म और कर्म और विकर्म तो यह कर्म से निचे अच्छा जी जी सही आंसार आपका जी आंसार देंगे सत्यवीर जी किस से मात्रिश्वा और आपाह का संपादन होता है अंसार देजिए अगर तो इसका अंसार देंगे सालनी जी सालनी जी आपके सामनी अठारवन में प्रश्न है पर ब्रह्म्भा का स्वरूप संबंदित नहीं है आपके बताना है कि कौन से संबंदित नहीं है स्वाते जी को अधर कि की अधर करें जी आफ्रेंगे आफ्राइल कि अधर आफ्रेंग प्रश्न आफ्रेंगी एक मिनिट ऑर रे बिश्क्यूण को एक कि थे आफ्राइक इसमें इंद्रादी जो देवगने वह प्राप्त नहीं कर सकते पायव रंभा को इसी को मैंने कर सफ़ाई करके मैंने इसमें डाला है गलत अंसर ठीक है इसमें बताय गया है कि वह पर है कि अगला कोश्चन का अंसर देंगी राधिका जी राधिका जी आपके सामने उन्नीश्वा नमर कोश्चन है कि असंभूती संब्लित है इसमें बिख्राव से गया जी को इसमें बिख्राव बताएगा है असंभूती का एक साथ उपाशन से किसकी प्रक्ति होती है जी आपकों सर बिल्कुल सही आत्मभाव भी आपसर जो देर हैं वो चेक किजैग अपना अंसर इसमें आत्मभाव बताए गया गया अगला पॉश्चन कांशर देंगी पूजया सिंग राजपुरूजी पुज़सी राजपुद्जी आपके सामने 200 नमर प्रश्ण है इसा वासो प्रिशाद में पायर ब्रम्भा को कौन से मंदल में इस्थित बताया गया है पुज़सी राजपुद्जी इसका अंसर बताएंगे नीरत जी जी मुझे इसका लग रहा है सूरे मंदल सूरे मंदल से ढखा हुआ जो ऐसा बताया गया ना बोला गया इसने वह अंसर से इसका अप्सन नमबर सी बिल्कुज़सी अगला कोश्ण का अंसर देंगे मोना जी मोना जी मोना जी बाइसवन में प्रश्ण है इस अवास्व प्रिशत थे नुसर इस्वर पनिधान की उच्छ अवस्था क्या है समाधी भाव के लेकिन इसमें चर्चा नहीं है तो आत्म ज्ञान भी बोल सकते हैं जो बिल्कुल गलत है आत्मे ग्यान होगा आत्मे भाव होगा आत्मे भाव सही है अंसार इसका प्रथम अप्षिजी तयार रहेंगे तैस्वर नंबर प्रश्ण आपके सामने कि इस तरह देखने की बात कहीं गई है कि इसने प्रात्ना किया गया है तो यह आपको बताया गया है कि इस वर से प्रात्ना करता है कि आप जो सुर्य मिन्दा धका जो पात्र समनित है उसको हटा लीजिए तक कि मैं आपके जो स्वरूप है उसको मैं ध्यान के मद्धाम से देख सकूँ है ना ऐसा बाता आए गया है तो आपसन निमर बी अगला कोश्ण का अंसर देंगे मनोश पाल जी मनोश पाल जी तयार रहेंगे चोविस्वर नंबर प्रश्ण आपके सामने लिए के नो प्र जी मनोश्त का जो प्रश्ण है समाप्त होता है अग इसकी प्रश्ण हम आता है मनोश जी प्रश्ण कोईशन सांवेश्य समंदित है जी सन चंदग अपनी सद और हो सकता है जी सालनी योगा जी जी योग चुड़ा प्लिख भी है जी साम वेत्ता मंदीत है जी अगे अंसर निकलता है को कहा जाता है जाता है जी जाना जाता है पुश्ण पंशर देंगे कुंदन कुमार जी। पर्थम खंड में मुनिंद जी चितरंजन जी यह है आठ है और दूपियों में पांच और पिटिये बारा और चौथा में नौ अगला कोश्चन का अंसर देंगी लच्मी जी त्यार रहेंगे आपके सामने प्रस्ट नंबर 2700 नंबर है कि केनों उपनी साथ में गुरुसिस्ट समवात किस खंड में वर्ण नीथ है I guess B में है B का बी खंड में आपका दो और तिन खंड आ रहें इसमें आपको गुरुसिस्ट समवात का वर्णम मिला है आपको मुझे याद ने सी लिख रहें सारे सी का खंड वन का टू पार्ट होगा पहले में आत्म ग्यान का है और फिर उसमें बुरुसिस्ट कमवात है पहले कर प्रथम खंड का प्रथम खंड का आपसंस सीख साथ जाने चाहों कि दिदी इसमें खंड वन और टू में से गुरुसिस्ट समवात से संबंदी था यह और सभी कांसरी सहीं आ रहा है कि नेश्ट कुष्ण का अंसर देंगे जैश्री जी जैश्री कृष्ण जी अठाइस्वन नम्व प्रश्ण आपके सामने यक्ष्य तथा देवताओं का उपाख्यान किस खंड में वर्णित मिलता है कि अगला कोश्ण का अंसर देंगे जैश्री तुर्सियन गुप्ता जी आपके सामने कुष्ण है औन तीसवा नम्बर के लो उपनी साद में किस तत्व की प्राप्ति होती है कि कि आपि मलए तत्व है इसके बारे बताइएगा तक मेरे को एक और रहा है आपका पहली आपसर आपका सही आए सी आपसन पर ब्रहम हतत पकी इसमें प्राप्ति होती है के नो प्रुशद में जिसमें ए लिया है वो देखेगा अपना अंसर चेक कीजिएगा आपके सामने तीसवा नमबर प्रश्ण है कि अन्ता कराण में सम्मिलित नहीं है अगला कोश्चान का अंसर देंगे चंद्रकला को ठारीजी आपके सामने 21 नमबर प्रश्ण है के न उपनी सत के नुसर ब्रह्म्ह है ब्रह्म्ह क्या है बताए इसका अंसर अंसर बी बी आंसर आ रहा है अगला कोश्चान का अंसर देंगे भाउना जी तयार रहेंगे 32 नमबर के लिए के सब्द का अर्थ क्या है अगला कोश्चान का अंसर देंगे आसा राना जी आसा राना जी तयार रहेंगे 33 नमबर प्रश्ण है आत्मविद्या की प्राति किसके द्वारा होता है बताए एक अंसर प्राति किसके द्वारा होता है पहला की प्राति किसके द्वारा होता है पहला अपसाने आत्म ग्णान द्वारा आत्म बद्वारा आत्म विद्वारा परमात्मा प्राप्ति द्वारा इस इन मेरे पोल नहीं लग रहा है साही आंसर ये सबसे पहले आत्म ग्यान होता है आत्म ग्यान आप में सब परमात्म के प्राप्ति और आत्म विद्वारा होता है आपसान नंबर भी होगा आत्म बद्वारा ठीक है आत्म अंसर देंगे अर्पना पांडे जी आर्पना पांडे जी आपके सामने चौंटी सो नंबर प्रश्ण है ब्रह्मा के आदी दैविक संकेत कैसे प्राप्त होते हैं इस उपनी सबसाई आगा आपसा नंबर भी होती है जी बिजली के चमकनी जासा जी आपने सही प्राप्ति जासा बिजली की चमकते जैसा पलक के जपकने जैसा यह दोनों ही ब्रह्मा के अन्होती होती है लेकिन इसमें वो मैंटन नहीं है जी बिल्कुल सही बला आपने पॉर्षेप्ष आपकी शोन नमे कि बिया कि प्रश्न Kazakh कि ब्रम्म है ऑजीत देओ जीतरी अजीत की आपके सामने 25 में प्रश्न है ब्रह्म किस कि नाम से प्रसिद्ध है इस 시क्डार तॉचन है सिय disguise प्रशिद्ध है उस्पा लखेड़ा जी आपके स्थाम में चतिस्वा नंबर प्रश्ण है वाय देवता को किस नाम से जाना जाता है अगला पोस्टन का अंसर देंगे स्वाती जी आपके सामने सर्थी फुन प्रश्ण है जात वेदा नाम से प्रसिद्ध देवता कौन है जबनी, ज़ी अगनी जो है इसको जाट विज़ा नाम से प्रसिद्ध है इस उप्रिसद के हमे सार, ज़ी अगला पॉर्शन का हम सर करेंगे मोहित पाल जी, मोहित पाल जी आपके सामने हैं, अर्थी-सवा नम्ह प्रश्ण के नौ उप्रिसद में, ब्रह्म्हा विद्या प्र है कि हुआ है कि म Kerry में जो ऊपिछन नुम्र जी इसका कर्म और गम तो है इसमें तक अधर मैं कि वात। अगला कोर्षिद काम सरदेंगे कुंधन ね प्रश्ण है और चालिसवा की इंद्र देव ने ब्रह्म महा को किसके पराजाना अगला प्रश्ण का अंसर भूंगे मिनाप्षी जी आपके सामने चालिसवा प्रश्ण है यक्ष से मिलने वाला दूसरा देवता निम्नमें से कौन थे वायू देवतार जिनको मास्विश्वा कहा जाता है फाले कौन गया था अगनी गया थे फिर वायू फिर इंद्र बेरीकुस अगला कोशन का अंसर देंगे नीराज जी नीराज जी तयार रहेंगे एक चालिसवा नहों प्रश्ण है के नोपनी सद में यक्ष वरित्तान से क्य अबिमान जागने की इक्षा मिलती है अबर कुछ नहीं बस मजेट अभज़िवान का बता है बांके अंसर सभी के अलग लगा रहा है एस ही करके डी आप्सन आ गया हम अधा एभी सभी प्रकार के आंसर आगे आल भी आ गया स्वाति जी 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 सहीं आंसर इसका कि इसमें है किसमें करता भाव को गर्वा का अभीमान का सभी को त्यागने की हमको सिक्षा मिलती है इस उप्रिशत के मुझार एक नीरा जी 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 विया अगला पुष्ण का अंसर देंगी लच्मी जी लच्मी जी आपके सामने ब्यानिस्वन प्रश्ण है प्रथम खड़ में अगला को शंब क Tabii-चान का अंसर करेंगे मोना जी कौन सुना नहीं मोना चाहिए लिव को इन-दें जी इनद्र कर दो कि अनूसा चाहें किम इसको सफर्वसेष्ट बताए गया है कि इसलिए बतायागा जो अगनी जब गया थे जो याक्षी जी धि उनसे प्रथयक्षिकरन वा था उनका प्रथयक्षिकरन नहीं वा था वह वह था बहां से गायब हो गयते हैं जो भी पुरुमा एंबथी जी आइती थारड अज्या का सथ से लास्वाले में प्रोनों ने बत कि देवो में स्रेष्ट अब बोला गया है कि इसका ना सही आंसर ये भी है क्योंकि इंद्र को सबसे निकट से प्रत्यक्षी करण हुआ था क्योंकि जब बोला गया है ना बिजली चमकने जैसा और पलक जपकने जैसा तो इंद्र ने उस छड में उनको देखा था और उसके बाद उमा ने उनको तुरंद बताया कि वो ब्रह्म है जिनको तुमने वो बिजली चमकने जैसा देखा था तो इंद्र को निकट से उनका प् अगला प्रश्चन का अंग सार देंगी भावना जी आपके सामने चमल इस्वा नमब प्रश्ट है ब्रह्म्भा को कौन जानता है अगला प्रश्चन का अंग सार देंगे दूस्य अंत गुपता जी त्यार रहेंगे सालनी च्ञान कि ब्रह्मा को जानने साय आनस है कि आपे बर आपली आत्म ज्यायन वोना ख зай चाष्टन का इसुर्थ अंग को आठ्म ज्यानना है इसका ब्रह्म olması को जानने का साधन किस्वा अबिसे मिघ करात्यां थिए अगला प्रश्चन का अंसर देंगी सालFLनी इए सालेनी जी आपके सामेले 46 वा नुमर प्रश्ण है केनो प्रशत के नुसार परमात्मा प्रवित करता है इसका मन को प्रान को वाने को उपर दिपता सभी जे जे सही आंसर आपका के इसमें किनो प्रशत के नुसार परमात्मा प्रवित करता है मन को प्रान को वाने को उपर दिपता सभी जे नेस्ट कोर्शन का अंसर देंगे पूजा सिंग राजपूर जी पुझा सिराजपुजी आपके सांदें 479 प्रश्ण है तब के संदर्वाम में कौन से कशन असत्य है अच्छा असत्य है एक मिनेट कर्षट सेहन करना इंदियों के असुद्धी का नास असुद्धीयों का नास आंसर मेरे को सियापसंदी का है पुझा जी सब्सक्राइब यह एक माना सब्सक्राइब सब्सक्राइब पर दिला दिया चाहिए आज की कोशन आंसर का लाश कोशन है उसका आंसर करेंगे नीरत जी तैयार रहेंगे लाश कोशन वह असुरु पर विजय प्राप्ति में तियों देव की यूद्ध हमें क्या भूनिका बताई गई है उमा देवी द्वारा बताई ये आप वराप्तिनल रहें वम्रह वेड़त श्लीड़िनल राहस कोशन इसे समय इसके साथ जेभी पर भूत आजिस को मतूर मतुथ मिपन नीमित आकर कर खर रहें ब्रह्म के गवाль इंडिक कोष़ों ना उपर में अभी ज़ानता हो घृष्टियों को राप करता हैं वह वाला कौशने बडिएगा कौशन कॉश्ण कर रही मैं को यह और कि सब्सक्राइब कर रही निहीं तो सब्सक्राइब नहीं होगा इसमें रिक्ति चाहिए कि जो विद्या और विद्या दोनों को जानता है वो अविद्या सी मृत्यू को प्राप्ट करके वो विद्या दोरा अमृत को प्राप्ट करता है हम यहां पर एक लाई नौर में जाने कि कर्मों के तो अविद्या को घ्यान बताया है तो पहले अविद्या के गौरा अम्रिटी को पार करता है तो इसके दूसरे नंबर जो एक और है ना संभूति और असंभूति वाला जो भाईया ने पूछा है अविद्या को जाना तो मृत्यू को प्राप्त हुआ और जब जाने गया तो मृत्यू को पार करके फिर अम्रिट को प्राप्त किया वो विद्या को जानने के बाद इसलिए ने कि व विदिया की उपाशना करने से करने करने से करकारी प्राप्त करता डिए मिद्या को एट करना था क्वार साही होता पिर अधना मृत्य थी जान के द्भार स्थी एक गाट्स sarcण कैजिए। डाउट क्लियर कर दीजे, संबूति और असंबूति वाला भी जो कोशन है, इसी के नीचे है, भई, अतीन चार को उठाए उपर, इस लोग नंबर 14 में देखेगा उसको, हाँ, हाँ, आत्मग्यान का वर्णन की स्लोग में है, नहीं, नहीं, संबूति और असंबूति का है संबूति को जाने का तो हम्रिट को प्राफ कर लेंगा उसमें बस यह कि कर्म के UP के द्वारा म्रिठ के ग्नाव म्रिठ को प्राफ कर लेंगां कशन का वालन अमृत को कि पिखेंग थी अपने पाटी से वेट किया और अच्छा अंसार भी आप रोगों करने के लिए नहीं है का नहीं कि इसा है कि अच्छिए में डी आप कर ले अच्छिए ंगर के इस भंड है ट्रया Ricky फटह देड हैं थे अची शेशी थे और बहुत रह गropri थैज ते ग्लिएगО को इसा प्रवर बहुत मुआ धां बात यह थी कि आप जो मुझसे पूछ रहे थे वो मुझसे बनी नी रहा था और जो बनते थे वो पूछ नी रहे थे मतलब तुम पढ़ी नहीं थी मोना